मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जनता दरबार लगा होता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक एक करके फरियादियों की फरियाद सुनते हैं, तभी वहां पर एक महिला आती है और आकर नीतीश कुमार के सामने, राज्य के मुख्यमंत्री के सामने जो कहती है वह सुनने के बाद नीतीश कुमार तुरंत डीजीपी को फोन करते हैं और डीजीपी को फोन करके कहते हैं कि आखिरकार इस महिला की सुनवाई क्यों नहीं कर रही है आपकी पुलिस। अब होता क्या है, एक महिला नीतीश कुमार के सामने आती है और आकर वहां पर अपना दुखड़ा सुनाते हुए कहती है कि गया जिले का टेकारी थाना का पुलिस दो लाख रुपया ले चुका है और हमारी बेटी के साथ जिन दबंगों ने उसको टांग कर लेकर वे चले गए और उसके साथ गलत काम किया, उन दबंगों को पुलिस वाले कुछ नहीं कर रहे हैं, मेरा एफआईआर लिख नहीं लिख रहे हैं, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। और तब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का पारा चढ़ जाता है। आगे आपको हम जनता दरबार की यह कहानी बताएंगे, जहां पर एक महिला आकर कहती है कि मेरी बेटी के साथ गलत हुआ है, आप अब हमको इंसाफ दिलाइए। आगे बातचीत करने से पहले हम अपना परिचय दे देते हैं। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले अगर कहानी की शुरुआत की जाए तो गया जिले की एक महिला जनता दरबार में आती है। नीतीश कुमार इसी प्रकार से जनता दरबार में बैठते हैं। अब होता क्या है, वो एक थाने का नाम लेती है, कहती है टिकारी थाना, जिला गया। वहां के थाने के बारे में कहती है कि उन्होंने दो लाख रुपया लिया है और दो लाख रुपया लेने के बाद वे कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। वह महिला कहानी बताती है, कहती है कि मेरी एक बेटी है, मेरी बेटी को दबंगों ने कहीं का नहीं छोड़ा क्योंकि मेरी बेटी के साथ उन्होंने गलत काम किया। वह महिला कहानी सुनाती है राज्य के मुख्यमंत्री को और कहती है कि मेरी बेटी के साथ उन्होंने गलत किया, मेरी बेटी को वो टांग कर लेकर चले गए और मेरी बेटी को अपने साथ ले जाने के बाद उन्होंने गलत कृत्य किया। नीतीश कुमार एकदम गंभीर होकर सारी की सारी बातों को सुनते हैं। जनता दरबार में वो महिला से एक एक बात को जानते हैं, उसका फाइल पन्ना पलट कर देखते हैं। सब कुछ देखने सुनने के बाद वे डीजीपी को कॉल करते हैं। अब जब मुख्यमंत्री का कॉल डीजीपी को जाता है तो जो डीजीपी उधर से पूछते हैं कि सर क्या हुआ, नीतीश कुमार बताते हैं, कहते हैं कि गया से एक महिला आई है, उन महिला का कंप्लेन आपकी जो पुलिस है वो कंप्लेन क्यों नहीं लिख रही है, वो कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है। वह महिला मुख्यमंत्री के सामने कहती है कि दो लाख रुपया लेने के बाद पुलिस वाले कार्रवाई नहीं कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने दो लाख रुपया लेकर मामले को सेटल कर दिया है।
अब नीतीश कुमार जनता दरबार में जब उनका पारा चढ़ता है तो डीजीपी को कॉल करते हैं, महिला को भेजते हैं, कहते हैं कि इस पर तत्काल सुनवाई कीजिए, जांच कीजिए, एफआईआर कीजिए, जो दबंग है उनकी गिरफ्तारी कीजिए। और अब सोचिए कि एक महिला या फिर एक मां जिसकी बेटी के साथ गलत कृत्य हुआ है, पुलिस वाले उसका एफआईआर नहीं लिखते, एफआईआर लिखते तो कार्रवाई नहीं करते। वह महिला राज्य के मुख्यमंत्री के सामने बैठकर अपना दुखड़ा सुनाती है और अपनी बेटी के बारे में बताती है कि मेरी बेटी के साथ उन्होंने कैसा गलत काम किया। और इतना सब कुछ होने के बावजूद जो गया जिले की टेकारी थाना की पुलिस है वो कार्रवाई नहीं कर रही है। अब आगे देखिए कि नीतीश कुमार के कहने के बाद क्या कुछ होता है। नीतीश कुमार ने तो सीधे डीजीपी को कॉल कर दिया। आगे अगर कुछ और अपडेट, कुछ और बड़ी जानकारी आती है तो निश्चित तौर पर हम आप तक पहुंचाएंगे। आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट निकलकर सामने आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।